किसान भाइयों, आज बहुत इम्पोर्टेंट टॉपिक पर बात करने वाले हैं। धान की फसल में गोभ की अवस्था में यानी तने में जब बालियाँ बनना शुरू हो जाती हैं, उस समय यूरिया यानी नाइट्रोजन डालना चाहिए या नहीं डालना चाहिए, या फिर डालने से फ़ायदा क्या मिलता है और नुकसान क्या होता है, पूरी जानकारी इस वीडियो में मिलने वाली है। किसान भाई, सबसे पहले बात करेंगे धान की जब रोपाई कर देते हैं, रोपाई करने के बाद जो पहली खाद डालते हैं, यूरिया के साथ किसान भाई जिंक डालते हैं, तैंतीस परसेंट वाली हो या इक्कीस परसेंट वाली हो, और उसमें संग सल्फ़र भी डालते हैं। कुछ किसान वहाँ पर सागरिका जेड प्लस पर भी डालते हैं, हुमिक एसिड डालते हैं, बहुत सारे फर्टिलाइजर्स, बहुत सारे उर्वरक खाद डालते हैं। लेकिन किसान भाइयों, जब हमारी अवस्था लगभग 50 दिन के ऊपर पहुँच चुकी होती है, 55 से 60 दिन पर हमारे तने में बालियाँ बनना शुरू हो जाती हैं, यानी गबोट अवस्था प्रारंभ हो जाती है। धान में बालियाँ निकलने का समय नज़दीक चल रहा होता है। ऐसे समय पर धान में यूरिया डालना चाहिए या नहीं डालना चाहिए, या डालने से फ़ायदा क्या मिलते हैं, नुकसान क्या होते हैं। सबसे पहले किसान भाइयों बात करेंगे फ़ायदे के बारे में। यूरिया डालने से फ़ायदा क्या मिलता है। किसान भाइयों, क्या होता है जब आप नाइट्रोजन यूरिया डाल देते हैं, गबोट अवस्था चल रही होती है, तने में बालियाँ बनना शुरू हो जाती हैं, तो यूरिया डालने से फ़ायदा किसान भाइयों ये होता है कि बालियाँ एकदम से बराबर पूरे खेत में निकल आती हैं। तो केवल एक ही फ़ायदा किसान भाइयों मिलता है कि बालियाँ जो तने में बनी होती हैं, नाइट्रोजन यूरिया डाल देते हैं तो एक साथ बालियाँ निकल आती हैं। लेकिन किसान भाइयों नुकसान इससे कहीं बहुत ज़्यादा देखने को मिलता है। होता किसान भाइयों क्या है, जब बालियाँ एक साथ बराबर निकल आती हैं तो वहाँ पर उसका तना जो है हमारा कमज़ोर हो जाता है, क्योंकि नाइट्रोजन आप डालते हैं तो जहाँ बालियाँ हमारी आठ से दस दिन में निकलने वाली थी, वहाँ पर चार से पाँच दिन में बालियाँ निकल आती हैं। ऐसी कंडीशन पे तना हमारा कमज़ोर हो जाता है और पौधे की हाइट वैसे ही हमारे ज़्यादा हो जाती है। और जब नाइट्रोजन आपने डाल दिया है, तने में बालियाँ बनना शुरू हो जाती हैं तो और ज़्यादा हमारी पौधे की हाइट हो जाती है। थोड़ी भी हवा चलती है तो पौधा हमारी पूरा का पूरा गिर जाता है। ऐसे में काफ़ी ज़्यादा नुकसान भी होता है। दूसरी चीज़ किसान भाइयों, नाइट्रोजन यूरिया डालने से किसान भाइयों यहाँ पर हाइपर रोग है और सीड ब्लाइट है, ये रोग लगने की जो समस्या है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है, क्योंकि यूरिया से नाइट्रोजन से जो पौधे की हाइट ज़्यादा बढ़ जाती है और बालियाँ निकल आती हैं, इससे सीड ब्लाइट और हाइपर रोग है बहुत ज़्यादा लगने की संभावना बढ़ जाती है। तीसरा किसान भाइयों नुकसान यहाँ पर यह होता है कि जब बालियाँ जल्दी निकलती हैं तो दाने का भराव भी अच्छी प्रकार से नहीं हो पाता है। पौधे भोजन उतनी आसानी से जो बनाना चाह रहे थे, दस दिन में हमारे धीरे धीरे वहाँ परा परागकण निकल रहे थे, बालियाँ निकल रही थी। ऐसी समस्या किसान भाइयों जल्दी हो जाती है तो वहाँ पर जो बालियाँ बन रही होती हैं एकदम से मोटी नहीं बन पाती हैं, पतली ही पतली बनकर ऊपर जल्दी निकल आती हैं। ये किसान भाइयों नुकसान हो जाता है। चौथा हमारा नुकसान किसान भाइयों ये होता है कि नाइट्रोजन आप डाल देते हैं, पौधे की बालियाँ तो बहुत जल्दी निकल आती हैं, लेकिन उसमें जो पॉलिनेशन जिस प्रकार से फ्लावरिंग होनी चाहिए वो नहीं हो पाती है, क्योंकि धीरे धीरे पॉलिनेशन हमारे पौधे में, हमारी बालियों में बढ़ता जाता है, लेकिन एक साथ जब बालियाँ निकल आती हैं उस हिसाब से हमारा पॉल्यूशन नहीं हो पाता है। जिस हिसाब से हमको दाना वहाँ पर भराव होना चाहिए, उससे हमारा वजनदार दाना बनना चाहिए। तो इसलिए किसान भाई नुकसान बहुत ज़्यादा देखने को मिलता है। तो मेरी सलाह किसान भाई यही है कि जब गबोट अवस्था प्रारंभ हो जाती है, यानी तने में बालियाँ बनना चालू हो जाती हैं, उस समय आप यूरिया ना दें, कतई यहाँ पर यूरिया न दें। अगर आपको यहाँ पर जो बालियाँ निकलने के लिए ऊपर आप झंडा पत्ती देख रहे होंगे, जिसे फ्लैग पत्ती बोलते हैं, अगर वो हल्की पीली नज़र आती है तो आप समझ जाइए कि नाइट्रोजन की कुछ कमी है। तो इसके लिए ये स्प्रे के माध्यम से, आप स्प्रे के माध्यम से जो एन पी के तेरह जीरो पैंतालीस आता है उसकी आप पूर्ति कर सकते हैं। इसमें तेरह परसेंट नाइट्रोजन होता है और पैंतालीस परसेंट पोटास। तो पोटास की सबसे ज़्यादा आवश्यकता यहाँ पर होती है। पौधे में जब बालियों में दाने का भराव हो रहा होता है, भराव करने में सहायता करता है, उसमें जो पॉल्यूशन बन रहा होता है उसमें सहायता करता है और वहाँ पर चमक और लाइट बनाने में काफ़ी ज़्यादा सहायता करता है। तो उस समय किसान भाइयों आप यहाँ पर यूरिया नाइट्रोजन न दे करके आप स्प्रे के माध्यम से दे सकते हैं। किसान भाइयों क्या होता है, जो भी आप नाइट्रोजन यूरिया खाद डालना चाह रहे हैं तो अधिकतम लगभग 50 से 55 दिन के पहले ही आप मिट्टी में नाइट्रोजन डाल सकते हैं। इस समय किसान भाइयों सबसे ज़्यादा जब हमारे तने में बालियाँ बनना चालू हो जाती हैं, पोटास की सबसे ज़्यादा आवश्यकता होती है। अगर फसल आपकी 50 दिन के अंदर ही हुई है, मतलब 50 दिन के पहले की स्टेज पर आप एमओपी पोटाश डाल सकते हैं, म्यूटोटाप पोटाश डाल सकते हैं, मिट्टी में डाल सकते हैं। आप यूरिया जो लास्ट यूरिया डालने जा रहे हैं उसमें आप 15 केजी पोटाश मिला लीजिए और 25 से 30 केजी यूरिया मिला करके आप यहाँ पर बुआई कर सकते हैं। अगर फसल हमारी लगभग 60 दिन के ऊपर पहुँच चुकी होती है 55 से, तो वहाँ पर आपको जो हमारा पोटाश लिक्विड वाला आता है उसका भी स्प्रे कर सकते हैं, या फिर एन पी के जो जीरो जीरो पचास आता है उसके माध्यम से, तेरह जीरो पैंतालीस के माध्यम से, या एन पी के जीरो बावन चौंतीस के माध्यम से, इन सभी एन पी के खादों के माध्यम से आप स्प्रे करके पोटास की पूर्ति कर सकते हैं। क्योंकि स्प्रे करने से किसान भाइयों क्या होता है, रिजल्ट बहुत जल्दी मिलता है। अगर आप मिट्टी में डालते हैं तो रिजल्ट नहीं मिल पाता है, पौधे की लंबाई हाइट भी ज़्यादा हो जाती है और वहाँ पर अच्छे प्रकार से रिजल्ट आपको नहीं मिल पाता है। जो भी खाद, नाइट्रोजन खाद, जो भी आपको जिंक सल्फर डालनी होती है वो 40 से 45 या अधिकतम 50 दिन का आपको मिट्टी में ज़रूर डाल देना चाहिए। इसके बाद किसान भाई जो भी खाद आप जो डालने जा रहे हैं वो स्प्रे के माध्यम से देना है। मैं कई बार हर वीडियो में यही बताता हूँ कि आपको इस बात का विशेष ध्यान देना है। स्प्रे करते समय भी खेत में आपको नमी मेंटेन बनाकर रखना है। नमी जितने जब हमारी तने में बालियाँ बनना चालू हो जाती हैं उस समय से लेकर के बाली दानों में भराव तक, मतलब जो दुग्धावस्था होती है उसके जब बालियाँ वहाँ पर मजबूत बनना चालू हो जाती हैं उस समय तक हमारे खेत में पानी अच्छे प्रकार से मेंटेन बनाकर आपको रखना है, यानी पानी का भराव नहीं मेंटेन बनाकर रखना है, उसमें नमी बनाकर मेंटेन रखना है। उस समय आपको पानी का भराव भी ज़्यादा नहीं होने देना है, क्योंकि ज़्यादा भराव होने से पौध हमारे गिरने की संभावना बढ़ जाती है, क्योंकि तना हमारा कमज़ोर हो जाता है, जिससे पौध हमारी यहाँ पर गिरने की संभावना बढ़ जाती है, जिससे काफ़ी ज़्यादा नुकसान भी हो सकता है। तो ये जानकारी किसान भाइयों मैंने इस वीडियो के माध्यम से आपको बताई है कि यहाँ पर जब गबोट अवस्था चल रही हो तो यूरिया आपको डालना चाहिए या नहीं डालना चाहिए, डालने से नुकसान क्या होता है और यहाँ पर फ़ायदा क्या होता है। पूरी जानकारी अगर समझ में आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिए और जो भी किसान भाई चैनल पर नए हैं उनसे रिक्वेस्ट है चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन दबाकर ऑल कर लीजिए, इससे आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा। और खेती बाड़ी से संबंधित जो भी आपको सलाह लेनी है कुछ नीचे कमेंट कर सकते हैं, आंसर देने की पूरी कोशिश करते हैं। मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।